हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं महक आप सबका स्वागत करती हूं आपके अपने channel new kitty games with mahek में। दोस्तों एक बार फिर से हाजिर हूं एक नई सी Housie गेम लेकर। बहुत ही अच्छी सी गेम है, तो चलिए शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे वीडियोस को लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करके ही जाना और नोटिफिकेशन बेल भी ज़रूर दबाना, ठीक है। करना क्या है, इस गेम के लिए आपको छः चिट्स चाहिए। छः चिट्स को आप एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर, एक इधर और एक इधर करके चिपका देना। कोई भी रजिस्टर के पेपर चलेंगे घर के, उस पर भी चिपका सकते हैं, ठीक है। ये जो चिट्स हैं इसको मैंने पति पत्नी का नाम दिया है, इसको हस्बैंड वाइफ का नाम दिया है, इसको मियाँ बीवी का नाम दिया है, ठीक है। चिट्स आपको कैसे लेनी है वो आप ज़रा इसमें देख लीजिए। जैसे है ना, ये इकट्ठी चिट्स आप लेना एक ही उस पर लगाने के लिए, ठीक है। तो इस यहाँ से लेकर यहाँ तक जो चिट्स होती है ना, उसमें कभी भी नंबर कोई भी रिपीट नहीं होता है, इसीलिए ये सारी छः चिट ही एक पेपर में आप लगाना। एक को इधर, इसको इधर, एक को इधर, इसको इधर, कैसे भी, भले कोई भी इधर उधर, लेकिन इकट्ठी ये दस ही एक पेपर पर लगाना, तो उससे नंबर रिपीट नहीं होंगे, ठीक है। अभी इसमें जो डिविडेंट है वो मैंने क्या डिविडेंड बनाए हैं आप दे आ, मैं आपको बताती हूँ। जैसे पति और पत्नी में हमेशा पति अधिकतर बड़े होते हैं, पत्नियाँ छोटी होती हैं, तो इसीलिए बड़ा और छोटा नंबर, ठीक है, ये बड़ा और छोटा नंबर, तो यानी पति में सबसे बड़ा जो नंबर होगा उसका, जैसे इसमें 80 है, और पत्नी में जो सबसे छोटा नंबर होगा जैसे 6 है, अगर ये हो जाता है, ठीक है, तो ये बड़ा छोटा हो जाएगा। लेकिन इसके तीन प्राइजेज़ हैं। अगर एक का इसमें हो चुका है तो दूसरा इसके लिए भी खेल सकता है, हस्बैंड वाइफ के लिए, और तीसरा इसके लिए भी खेल सकता है, यानी इसके तीन प्राइजेज़ होंगे। अगर एक हो चुका है तो उसके लिए नहीं, बाकी जो दो बचे हैं उसके लिए बड़ा और छोटा नंबर अभी और भी चलेगा, ठीक है। तो इसके तीन प्राइजेज़ हो जाएंगे। नेक्स्ट प्राइज़ क्या है, बराबर लाइन, ठीक है। अगर पति की पति और पत्नी बराबर माने जाते हैं तो इसीलिए पत्नी पति की अगर ये वाली लाइन हो जाती है और पत्नी की ये वाली लाइन हो जाती है ऊपर वाली ही, तो इसकी भी ऊपर वाली हो जाती है, तो वो बराबर लाइन होगी। चाहे बीच वाली हो तो भी इसकी भी बीच वाली होनी चाहिए, और नीचे है तो इसकी भी नीचे वाली लाइन होनी चाहिए, यानी इकट्ठी कोई भी एक लाइन जो है वो हो जाए तो वो बराबर लाइन है। और इसके भी तीन प्राइजेस हैं। अगर इसमें एक हो चुका है किसी की भी बराबर लाइन तो वो दूसरा अभी इसके लिए भी खेल सकता है और इसके लिए भी खेल सकता है, ठीक है। तो इसके तीन प्राइजेस होंगे, ठीक है। उसके बाद होता है कि पत्नी जो होती है अपने पति की अर्धांगिनी होती है, ठीक है। अर्धांगिनी से अभी हमको क्या करना है कि इस पति की जो चिट है, ठीक है, उसमें 45 से ऊपर वाले नंबर 45 को भी उसी में गिनना है। 45 से लेकर जो 90 तक के नंबर्स होते हैं और इसमें 1 से लेकर 44 तक के जो नंबर्स होते हैं उसमें 45 काउंट नहीं करना है, ठीक है।
तो जब ये सारे हो जाएंगे, यानी इसका आधा पोर्शन और इसका आधा पोर्शन जब कंप्लीट हो जाएगा तो वो अर्धांगिनी होगा, ठीक है। अभी अर्धांगिनी आप केवल एक ही में खेल सक खेलना और दो, दोनों में खेलोगे तो उसमें बहुत टाइम लग जाएगा। तो अर्धांगिनी का एक बड़ा सा प्राइस रखेंगे, बड़े छोटे और बराबर लाइन का उससे थोड़ा थोड़ा कम रखेंगे, ठीक है। अर्धांगिनी आप एक ही के लिए खेलिएगा। उसके बाद है रक्षा कवच। जैसे पति हमेशा पत्नी की रक्षा करता है, तो जब पूरा बॉर्डर हो जाएगा पति और पत्नी का, जैसे यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ से यहाँ से ये ये आउटर बॉर्डर, जब आउटर बॉर्डर दोनों का कंप्लीट हो जाएगा तो वो कहलाएगा रक्षा कवच, ठीक है। मैं आपको सामने से बताती हूँ, जैसे ये ये वाली लाइन, ठीक है, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, उसके बाद सीधा यहाँ चलना है, ये पूरा, ये पूरा और ये पूरा, ठीक है। आप देख रहे हैं इसमें ये सेंटर का नंबर नहीं आएगा, ठीक है। ये ये वाले नंबर पूरे आएंगे, ये वाले आएंगे, लेकिन ये जो सेंटर का नंबर होगा इसमें नहीं होगा, मतलब ये एक रक्षा कवच होना चाहिए, ठीक है। तो ये इसमें सेंटर को छोड़ के बाकी आउटर के जितने भी नंबर होंगे वो रक्षा कवच होगा। इसका भी मैंने एक ही प्राइस रखा है, ठीक है। आ, इसका भी थोड़ा प्राइस ज़्यादा होगा। उसके बाद जैसे अपने हाउसेस होते हैं तो उसी तरीके से जब पति और पत्नी दोनों की चिट एक वो पूरी की पूरी हो जाएगी, सारे नंबर्स कट जाएंगे, ये भी पूरे नंबर, ये भी पूरे नंबर, तो कोई बोलेगा कि मेरा पति पत्नी हो चुका है, ठीक है, यानी वो एक हाउस हो गया उनका। फिर जिसका ये हो चुका है वो अब कोई भी इनके लिए नहीं खेलेगा, अब बाकी सब इनके लिए खेलेंगे, ठीक है। और जिसका ये हो चुका है हाउस, अब वो गेम में नहीं रहेगा, उसका एक हो चुका है तो वो अब छोड़ देगा। अब उसके बाद हस्बैंड वाइफ, यानी ये सारे नंबर और ये सारे नंबर किसी के भी कट जाएंगे तो वो भी आ, हो जाएगा हस्बैंड वाइफ, और ये नंबर और ये नंबर जो सारे कट जाएंगे तो वो होगा मियाँ और बीवी, ठीक है। और ये जो मैंने आपको अर्धांगिनी बताया था, अर्धांगिनी आप इसमें भी कर सकते हैं और इसमें भी कर सकते हैं, ठीक है। इसका आधा पोर्शन, इसका आधा पोर्शन या इसका आधा पोर्शन या इसका आधा पोर्शन, किसी भी तीनों में से किसी एक में भी अर्धांगिनी हो जाएगा तो यानी वो अर्धांगिनी हो गया, उसके लिए आप सेकंड प्राइज़ नहीं रखना, ठीक है। अब एक और चीज़, अगर आपको प्राइजेस और भी बढ़ाने हैं तो इसमें आप ये भी कर सकते हैं कि बराबर नंबर ले सकते हैं। जैसे पेयर नंबर होते हैं ना, जैसे इसमें ट्वेंटी टू है और इसमें फोर्टी फोर है, ठीक है, जो डबल नंबर होते हैं, तो दस ही चिट में से मोस्टली हर किसी में एक डबल नंबर होता है, लेकिन कहीं कहीं पर मैंने देखा कि वो मिसिंग है किन्हीं किन्हीं चिट्स में, बाकी अधिकतर में होता है। अगर आप देखकर अच्छे से चिट्स, जो छः ही चिट होती हैं उसमें से हर एक में एक पेयर नंबर है कि नहीं है, वो देखकर अगर आप ऐसे पेपर्स बनाते हो तो वो आप पेयर नंबर का भी एक प्राइस रख सकते हो कि इसमें जो है अगर ट्वेंटी टू है और इसमें फोर्टी फोर है और ये दोनों कंप्लीट हो गए तो पेयर नंबर कंप्लीट हो जाएगा। किसी में दो भी होते हैं तो उसके वो दोनों ही होने चाहिए और अगर इसमें एक है तो एक होना चाहिए। मतलब जितने भी पेयर्ड नंबर हैं, मतलब 11, 22, 33, 44 इस टाइप के नंबर जो भी हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे तो वो पेयर नंबर हो जाएंगे। अगर आप देखकर चिट अच्छे से लगाओगे तो वो भी आपका एक प्राइज़ हो सकता है, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी सी गेम है, आप इसका एक स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ज़रूर ले लीजिए। तो चलिए खेलिए आप भी, बहुत मज़ा आएगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।